नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राहुल स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल rkconstrucion में। दोस्तों आज की इस video में हम टू बेडरूम के साथ 22 फीट बाई 35 फीट में एक बहुत ही सुंदर House plan आपके साथ शेयर करने वाले हैं। एक बहुत ही सुंदर घर का नक्शा हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। video में एंड तक बने रहिए। video के अंत में हम आपको इसका अनुमानित लागत भी बताएंगे कि कितने लागत में आप इस घर को प्रेजेंट टाइम के हिसाब से बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम मेन गेट से House plan को समझते हुए चलते हैं। देखिए प्रेजेंट टाइम के हिसाब से अगर लोकेशन की बात करें तो हमने इसको साउथ फेस में बनाया हुआ है। अब अपनी लोकेशन के हिसाब से किसी भी डायरेक्शन में इसको बना सकते हैं। House plan की लेंथ की अगर हम बात करें हॉरिजॉन्टल में देखिए 22 फीट 3 इंच दोस्तों इसकी हमने लेंथ रखी हुई है। और विड्थ की अगर हम बात करें वर्टिकल में दोस्तों इसका हमने विड्थ रखा हुआ है 35 फीट 5 इंच में दोस्तों हमने इसका विड्थ रखा हुआ है। टोटल स्क्वायर फीट एरिया की अगर हम बात करें तो 788 स्क्वायर फीट दोस्तों आपका जो है घर का होने वाला है। यानी आप इसको राउंड फिगर में ले सकते हैं, 800 स्क्वायर फीट में आप इस घर को बना सकते हैं। और अगर आपके पास अच्छी जगह है तो आप इसको 1000 स्क्वायर फीट में बना सकते हैं। यानी आपका आधी नाली से कम ज़मीन में भी दोस्तों ये घर आपका जो है बनकर तैयार हो जाएगा। और दो बेडरूम के साथ आप इसको बना सकते हैं। अगर आपके पास जगह है तो थ्री बेडरूम के साथ भी आप इस घर को बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम मेन गेट से लेकर आपको चलते हैं। दो स्टेप आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, ठीक है। यहाँ से आप अगर अंदर इंटर होते हैं तो सबसे पहले आप पहुँचते हैं बरामदे में, ठीक है। फ्रंट में आपको सिट आउट एरिया या फिर आप इसको बरामदा कह लीजिए। यहाँ पर आप चाहे तो ग्रिलिंग कर सकते हैं अपना, बहुत अच्छा लुक दोस्तों आपका फ्रंट लुक होने वाला है घर का। देखिए बरामदे के लिए इस स्पेस को आप यूज़ कर सकते हैं। स्पेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए 10 फीट बाई 6 फीट में दोस्तों आपका बरामदा होने वाला है। उसके बाद आप देख सकते हैं फ्रंट में ही लेफ्ट कॉर्नर पर देखिए हमने यहाँ पर जो है स्टेयरकेस घर का रखा हुआ है और काफ़ी अच्छी स्पेस में दोस्तों हमने स्टेयरकेस यहाँ पर दिया हुआ है। स्टेप की अगर हम बात करें स्टेयरकेस में तो 3 फीट एक स्टेप का विड्थ यहाँ पर हमने दिया हुआ है, ठीक है। 3 फीट एक स्टेप का विड्थ आपका रहने वाला है। यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर हमने लिखा हुआ है, यहाँ से आप ऊपर चढ़ना स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट आपको कुछ स्टेप चढ़ने के बाद आपका देखिए एक लैंडिंग आपको मिल जाता है। 6 फीट दोस्तों लैंडिंग की विड्थ हमने रखी हुई है, क्योंकि 3 फीट एक स्टेप की विड्थ है तो दूसरे स्टेप की विड्थ भी 3 फीट होने वाली है। तो टोटल मिलाकर आपका जो है लैंडिंग 6 फीट की होने वाली है। यहाँ से आप ऊपर चढ़ना स्टार्ट करेंगे तो फिर आप अपना जो है बरामदे के ऊपर जब छत में आप पहुँचेंगे तो यहाँ पर आप जो है अपने टेरिस पर पहुँच जाएंगे, ठीक है दोस्तों। 10 फीट 9 इंच बाई 6 फीट में दोस्तों हमने स्टेयरकेस पोर्शन यहाँ पर रखा हुआ है। यहाँ से दोस्तों आप और अंदर इंटर होते हैं तो फर्स्ट आप यहाँ पर जो है जो आपको दिख रहा है मेन डोर हमने यहाँ पर दिया हुआ है। 3 फीट मेन डोर की स्पेसिंग हमने यहाँ पर दी हुई है। आप चाहे तो यहाँ पर ग्रिल डोर लगा सकते हैं। हमने यहाँ पर जो है डोर यहाँ पर यूज किया हुआ है। यहाँ से आप अंदर इंटर होते हैं तो प्लान में आप सेंटर में पहुँचते हैं। तो प्लान में सबसे पहले आप पहुँचते हैं यहाँ पर लिविंग एरिया में, ठीक है। मेन डोर से अंदर इंटर होकर आप पहुँचते हैं लिविंग एरिया में, लिविंग हॉल में। लिविंग हॉल की स्पेसिंग दोस्तों हमने यहाँ पर जो है आपका 10 फीट बाई 8 फीट में दोस्तों हमने यहाँ पर जो है लिविंग हॉल दिया हुआ है। यहीं से दोस्तों हमने जो है इसके आप लेफ्ट कॉर्नर पर देखिए अपोजिट में आप देख सकते हैं किचन हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है। घर का किचन दोस्तों हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है।
दस बाई आठ फीट में दोस्तों किचन की स्पेसिंग हमने दी हुई है। काफ़ी अच्छा स्पेस दोस्तों हमने यहाँ पर दिया हुआ है। एल शेप स्लैब दोस्तों हमने यहाँ पर दी हुई है। किचन के लिए एंट्रेंस देखिए दोस्तों हमने ओपन आर्च प्रोवाइड किया हुआ है। आप इसको ओपन आर्च अच्छे से अगर हम इंटीरियर में बनाते हैं तो हमारा इंटीरियर जो है बहुत ही अच्छा लगता है घर का, ठीक है दोस्तों। यहाँ से भी दोस्तों प्लान में और आगे आप बढ़ते हैं तो यहाँ पर भी हमने जो है एक ओपन आर्च प्रोवाइड किया हुआ है। आप इस स्पेस को देख सकते हैं। यहाँ पर हमने एक ओपन आर्च प्रोवाइड किया हुआ है। यहाँ से आप अंदर इंटर होते हैं तो आप पहुँचते हैं डाइनिंग हॉल में, ठीक है। डाइनिंग एरिया दोस्तों हमने यहाँ पर रखा हुआ है। तेरह फीट नौ इंच बाई छः फीट में दोस्तों हमने यहाँ पर जो है डाइनिंग हॉल रखा हुआ है। यहाँ पर अपना डाइनिंग के लिए आप इस स्पेस को यूज कर सकते हैं। इसी के दोस्तों अपोजिट में आप देख सकते हैं हम लेट बाथ के लिए हमने यहाँ पर जो है स्पेस दिया हुआ है, ठीक है। लेट बाथ की स्पेसिंग की अगर हम बात करें तो साढ़े छः फीट बाई छः फीट में दोस्तों हमने जो है लेट बाथ यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है घर का, ठीक है। यहाँ से दोस्तों आप प्लान में और आगे बढ़ते हैं तो घर के बैक साइड में दोस्तों हमने दो बेडरूम यहाँ पर प्रोवाइड किए हुए हैं। दोनों बेडरूम का स्पेस दोस्तों आपका सेम सेम रहने वाला है। दस बाई बारह फीट के दो बेडरूम हमने दोस्तों घर के बैक साइड में दिए हुए हैं। बैक साइड में ही दोस्तों इनका विंडो यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है। आप चाहें तो अपनी लोकेशन के हिसाब से विंडो का पोजीशन आप चेंज कर सकते हैं। बाकी लेट बाथ में वेंटिलेशन हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है, ठीक है। बाकी विंडो आप देख सकते हैं, विंडो और वेंटिलेशन आप देख सकते हैं। घर के फ्रंट साइड में भी दोस्तों हमने यहाँ पर विंडो प्रोवाइड किया हुआ है। आप चाहे तो इधर साइड भी आप विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। और किचन में भी दोस्तों हमने विंडो प्रोवाइड किया हुआ है। लिविंग हॉल में विंडो आपका रहने वाला है, डाइनिंग हॉल में विंडो नहीं दिया हुआ है, ठीक है। बाकी इस तरीके से दोस्तों आप इस प्लान को बना सकते हैं। अभी हम कॉलम की बात करते हैं, कितना कॉलम हमारे घर पर बढ़ने वाला है। तो चलिए हम थ्री डी व्यू में आपको लेकर चलते हैं और उस कॉलम को यहाँ पर उठाते हैं, ठीक है। तो देखिए हम थ्री डी व्यू में आ गए हैं। घर के फ्रंट साइड से ही दोस्तों हम यहाँ पर कॉलम उठाना स्टार्ट करेंगे। देखिए देखिए फर्स्ट कॉलम आपका इस साइड पर रहने वाला है। देखिए इसको हम उठाते हैं और 10 फीट तक हमको जो है मकान की हाइट रखनी है तो 10 फीट हम इसको उठा देंगे, ठीक है। ये आपका फर्स्ट कॉलम हो गया। यहाँ से दोस्तों आप अपना सेकंड कॉलम देख सकते हैं। स्टेयरकेस के चारों कॉर्नर पर हमने दोस्तों चार कॉलम रखे हुए हैं। ये आपका दोस्तों सेकंड कॉलम हो गया, ठीक है। घर के फ्रंट में देखिए आप लास्ट कॉर्नर पर आपका जो है ये आपका थर्ड कॉलम हो गया, ठीक। यहाँ से दोस्तों हम फोर्थ कॉलम भी इसको ऊपर उठा देते हैं। फिर दोस्तों आपका फिफ्थ कॉलम यहाँ पर उठने वाला है। फिर ये आपका दोस्तों छठवां कॉलम दोस्तों आपका जो है यहाँ पर उठने वाला है, ठीक। इस तरीके से दोस्तों फ्रंट साइड में आपको जो है छह कॉलम यहाँ पर पड़ने वाले हैं। यहाँ से और आगे बढ़ते हैं तो कॉलम हमारा जो है सातवां कॉलम दोस्तों हमारा यहाँ पर रहने वाला है। देखिए ये दोस्तों घर के बैक साइड में दो हमने बेडरूम यहाँ पर रखे हुए हैं, उसके चारों कॉर्नर पर हमने जो है कॉलम प्रोवाइड किए हुए हैं। देखिए कॉलम का साइज की अगर हम बात करें तो नौ बाई नौ के कॉलम दोस्तों हमने यहाँ पर प्रोवाइड किए हुए हैं। आप चाहें तो अपना जो है नौ बाई पंद्रह कर सकते हैं, नौ बाई बारह कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपका जो है एक कॉलम हम और हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है।
बैक साइड में, छः कॉलम आपका जो है फ्रंट साइड में रहने वाले हैं। सभी कॉलम को दोस्तों हमने यहाँ पर उठा लिया है, देखिए कुछ इस प्रकार से। तो टोटल मिलाकर आपके 12 कॉलम यहाँ पर घर पर रहने वाले हैं। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप इस घर को बना सकते हैं। अभी चलिए दोस्तों हम इस घर की लागत की बात करते हैं। प्रेजेंट टाइम के हिसाब से आप इस घर को कितने लागत में बना सकते हैं। दोस्तों देखिए, ये लागत जो है ये आपके मटेरियल पर वेरी करती है, आपके लोकेशन पर वेरी करती है। तो प्रेजेंट टाइम के उत्तराखंड के हिसाब से अगर हम बात करें तो विलेजर एरियाज़ में अगर आप इस घर को बनाना चाहोगे तो 10 से 12 लाख में आप इस घर को विलेजर एरियाज़ में बना पाओगे। और अगर सिटी एरियाज़ में आप इस घर को बनाना चाहते हैं तो 12 से 14 लाख या फिर 15 लाख तक आप इस घर को बना सकते हैं। ये केवल आरसीसी वर्क का हम रेट आपको बता रहे हैं, इसमें इलेक्ट्रिक फिटिंग और पानी फिटिंग इसमें नहीं है, ठीक है। बाकी दोस्तों प्लान आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसका थ्री डी व्यू हम दोस्तों बहुत ही जल्दी आपके लिए लेकर आएंगे। तब तक के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching.